क्रमांक छह नारायण चंदेल।
माननीय अध्यक्ष महोदय, मेरे प्रश्न के उत्तर में जवाब में एक तो तीन बार संशोधित उत्तर आया है। अध्यक्ष जी, आप जो है सचिवालय को और संबंधित विभाग को निर्देश देने का कष्ट करें। अभी भी संशोधित उत्तर आया है इस टेबल में, हाउस शुरू होने के बाद। दूसरी बात माननीय अध्यक्ष जी, परिशिष्ट में यह स्वीकार किया गया है कि किसी प्रकार से जहरीली शराब से मौत नहीं हुई है। अध्यक्ष जी, आपका भी जिला वही है, मेरा भी जिला वही है। पिछले पंद्रह मई को मेरे निर्वाचन क्षेत्र के नवागढ़ विकासखंड के ग्राम रोगदा में जहरीली शराब पीने से तीन लोगों की मौत हुई। तीन लोगों की मौत हुई है जहरीली शराब पीने से, मेरे पास नाम है उनके। और शासन इस प्रकार से गलत उत्तर देती है, सदन को गुमराह करती है।
माननीय नेता प्रतिपक्ष जी, हो सकता है वो गंगा जल पी लिया होंगे, उसमें भी मर जाएंगे, इसके हाथ का लगा होगा।
सही में मध्य प्रदेश में गंगा जल पिलाते हैं, हम लोगों ने देखा है।
माने माननीय अध्यक्ष जी, पंद्रह मई दो हज़ार तेईस को जांजगीर चांपा जिले के नवागढ़ थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम रोगदा में जहरीली शराब पीने से सेना का एक जवान सेना का एक जवान नंदलाल और उसके साथ में सतीश और परसराम साहू, इन तीन लोगों की मौत हुई। अकलतरा क्षेत्र में सतनामी समाज के सत्येंद्र बंजारे की मौत हुई जहरीली शराब पीने से। अध्यक्ष जी, एक तो यह उत्तर इनका शासन का गलत आया। दूसरी बात माननीय अध्यक्ष जी, जिस गांव में जहरीली शराब पीने से मौत हुई रोगदा में, वहां पर शासन का कोई अधिकृत शराब दुकान नहीं था। एक किराने दुकानदार जो कांग्रेस का कार्यकर्ता है वो शराब बेचता था। गांव वाले बार बार मना करते थे, शिकायत किए कि यहां पर अवैध शराब बिकता है, इसको बंद कराया जाए। लेकिन आबकारी विभाग के और पुलिस विभाग के अधिकारी के मिलीजुली कुश्ती से कोई कार्रवाई नहीं हुई और तीन लोगों की मौत हो गई। माननीय, मैं पूछना चाहता हूं मंत्री जी से, इन तीन लोगों की मौत का जिम्मेदार कौन है?
अधि, अधिकृत दुकान खोलने के लिए मांग कर रहे हैं क्या नेताजी?
इन तीन लोगों की मौत का जिम्मेदार कौन है और जिम्मेदार लोगों के खिलाफ में अब तक क्या क्या कार्रवाई की गई है?
माननीय अध्यक्ष जी, ये जो शराबबंदी वाला मामला है और शराब का मामला है, सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है अध्यक्ष जी, इसलिए इसका चर्चा नहीं किया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इस मामला में चल रहा है, इसलिए पूरा लिखित आपका आदेश का पालन करते हुए पूरा लिखित में दिया गया है, इसलिए
काय काय बोलो, जो दूसरे में बोलते हो ना वैसी ऐसा ऐसा करके दो काय काय बोलो,
नहीं, मैं देखिए सुप्रीम, एक मिनट एक मिनट प्लीज
दूसरे में खड़े होते हैं बहुत।
नहीं आ, आप बड़ा विषय।
प्लीज, सुप्रीम कोर्ट में जो मामला चल रहा है वो अलग है। जो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उसको छोड़ दीजिए। यहाँ शराब पीने से, जहरीली शराब से मौत हुई कि नहीं, इस पर सुप्रीम कोर्ट विचार नहीं कर रहा है। आप जवाब दीजिए कि क्या इन्होंने जो आरोप लगाए हैं सही है या गलत है।
माननीय अध्यक्ष महोदय, फिर एक बार उनको आपने खड़ा करा दिया, नहीं नहीं प्लीज, एक बार आपने उनको खड़ा करा दिया, दोबारा उनको या तो आप शुरू से अकबर साहब को खड़ा करवाते।
प्लीज प्लीज
नहीं माननीय अध्यक्ष महोदय, आपकी व्यवस्था प्लीज प्लीज, आपके
देखिए, यहाँ मिली मिली जुली मंत्री मंत्रिमंडल,
नहीं, ये ये गलत परंपरा होगी।
आप प्लीज प्लीज, आपने शुरू से अकबर साहब को खड़ा करवाना था, आपको आधा प्रश्न में खड़ा करवाना उचित नहीं है माननीय अध्यक्ष।
ठीक है, चलने चलने दीजिए। देखिए, मैं कितने गंभीर
माननीय
संयुक्त
सवाल को
अब बिल्कुल आपका
जवाबदारी है, संयुक्त
गंभीर ढंग से बोल
अभिनंदन, प्रणाम,
जवाबदारी है,
रहा हूँ।
आपको प्रणाम, आपका स्वागत सब चीज, लेकिन वो प्रश्न में एक बार खड़े हो चुके हैं, इसलिए आधा प्रश्न में खड़े नहीं होना चाहिए।
मंत्री जी जवाब दे रहे हैं, मंत्रिमंडल की संयुक्त जवाबदारी है, मंत्री जी जवाब दे रहे हैं।
माननीय अध्यक्ष जी, माननीय अध्यक्ष जी, ये शायद पूरे देश में संसदीय परंपराओं के विरुद्ध होगा कि एक प्रश्न का जवाब अलग अलग विभाग के दो मंत्री दे।
चल होना नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए जी।
आपके आपके कहने पर हम लोग इस बात के लिए तैयार हो गए कि उनकी जगह अकबर जी जवाब दे, परंतु जब पहले आबकारी मंत्री खड़े हो गए तो उन्हीं के द्वारा पूरा जवाब आए तो ज्यादा औचित्यपूर्ण होगा, नहीं तो संसदीय परंपराओं का।
नहीं, उनने सोचा है कि वो कोई ये जो शराब का मामला है उसमें कोई अभी स्थगन स्थगन आया है, उतना करके वो शांत हो गए होंगे, बाकी इनको पता होगा।
अध्यक्ष जी, माननीय अध्यक्ष जी,
आपसे सहमत हैं माननीय अध्यक्ष जी, शुरू से वो जवाब देते हैं।
चलिए प्लीज प्लीज बैठे ना, प्लीज समय समय देखिए,
अरे दूसरे में तो बहुत खड़े होता है माननीय अध्यक्ष महोदय, बहुत काय काय करते हैं तो खुद में खड़ा होना चाहिए, दूसरे में कैसे कूदते रहते हैं अपने में खट्टी।
आप बदला मत लीजिए ना, आप बदला मत लीजिए, बदला मत लीजिए, आप खड़े होने दीजिए। चलिए,
नहीं, हम आप हम आपके आदेश को सिरोधार्य करते हैं, परंतु आप थोड़ा सा
अध्यक्ष जी,
मैं भी तो
परंपराएं ना टूटे, नियम ना टूटे, इस बात की चिंता करें तो हमारे सदन के लिए ज्यादा औचित्य।
जी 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 कर रहे हैं कर रहे हैं जैसा कर रहे हैं वैसा कर रहे हैं।
अध्यक्ष जी, माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं जो बोला था सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उस मामला के लिए आप क्वेश्चन के लिए पूछ माना किए और आपको बता देता हूं, ये शराब वाला मामला है, ये जहरी जरा पी के नहीं मरा है, दवाई पी के मरा है। जो मर, मर, जो लेख कर रहा है ना, जहर खा के मरा है।
अच्छा अच्छा, आपने जांच करा लिया,
और वो जो जो है, वो डॉक्टर है, पोस्टमार्टम हो गया अध्यक्ष जी, हाँ वो जहर खा के मरा है, ये दवा का पी के नहीं मरा है।
डॉक्टर की रिपोर्ट आ गई जी,
जो किराना दुकान जो चला रहा था, थोड़ा बहुत बिक रहा था, वो उसके ऊपर कार्रवाई हो गया, हो गया।
हो गया। अच्छा अच्छा, हाँ बताओ।
माननीय माननीय अध्यक्ष जी, दो तरह के उत्तर आ रहे हैं।
हाँ
ये घोर आपत्तिजनक है इस प्रकार का। ये समाचार पत्रों की कटिंग है माननीय अध्यक्ष जी, ये समाचार पत्रों की कटिंग नहीं है। माननीय अध्यक्ष महोदय, माननीय अध्यक्ष महोदय, इसमें तो मूल प्रश्न ही गायब हो जाएगा, मूल प्रश्न ही गायब हो जाएगा। मैंने आपको बताया कि जहरीली शराब पीने से मौत हुई। वहां का एक कांग्रेस का कार्यकर्ता वहां पर शराब बेच रहा था ग्राम रोकदा में। गांव वालों ने शिकायत की थी कि यहां पर नकली शराब बेचा जाता है, किसी दिन भी ऐसी कोई घटना हो सकती है, लेकिन आबकारी विभाग ने और पुलिस विभाग ने कोई कार्रवाई नहीं की और वो जहरीली शराब पीने से मौत हुई है।
वाला अध्यक्ष जा रहे का है।
आप उसको जहर में तब्दील मत करिए। नकली शराब वैसे भी जहर है। क्या गांव के दुकान में जहर बिकता है? और उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट कब आई है, क्या लिखा है, ये बताइए।
क्या पोस्टमार्टम रिपोर्ट? अध्यक्ष जी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वो जहर दवाई पी के मरा है, ये सच्चाई है। जो कांग्रेसी बोल रहा है ना कार्यकर्ता, वो कांग्रेसी नहीं है, बी जे पी वाला है। हाँ, लेकिन वो दवाई कभी कभी बिक रहा था, उसके ऊपर कार्रवाई हुआ है।
माननीय नहीं, माननीय अध्यक्ष महोदय, ये शराब पीने से, जहरीली शराब पीने से मौत का मामला है।
चलिए और कुछ देखिए, आप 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 विद्वान सदस्य हैं, मेरी बात तो सुन लीजिए।
मैंने पूछा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई क्या? पोस्टमार्टम रिपोर्ट कब आई है, उसमें लिखा क्या है?
आप
अध्यक्ष महोदय, पोस्टमार्टम रिपोर्ट को चैलेंज नहीं किया जा सकता,
पोस्टमार्टम
जिसके कारण
पी एम रिपोर्ट को चैलेंज नहीं किया जा सकता।
ये बोल रहे हैं ना, इनको बोलने दीजिए ना।
जहर आया है, पॉइजन आया है, तो उसी पेपर में छपे हुए कटिंग को नहीं माना जा सकता।
इनको बोलने दीजिए ना। मैं नेता प्रतिपक्ष को सुन रहा हूँ, उनको सुनने दीजिए ना, मुझे नहीं आता।
कौन सी मेडिसिन है
प्लीज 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 नेता प्रतिपक्ष जी आप बोलिए।
ये जो मरे है ना, वो जहर पी के मरे, दवाई दारू दुकान से दारू नहीं पिया है।
कौन सा जहर आया है? कौन सा जहर आया है?
डॉक्टर बता सकेगा, मैं डॉक्टर थोड़ी हूँ।
और डॉक्टर रिपोर्ट में खुलासा भी किया।
डॉक्टर थोड़ी है। लेकिन हमारे
देखिए इस प्रकार का ठीक नहीं माननीय अध्यक्ष जी, माननीय अध्यक्ष जी,
जो नहीं पिया है, वो जहर पी के मरा है,
थोड़ी है।
माननीय अध्यक्ष, अगर सरकार के पास उत्तर नहीं है तो इसको कल के लिए रख दिया जाए।
माननीय अध्यक्ष माननीय अध्यक्ष
माननीय अध्यक्ष महोदय, ये उचित नहीं है। ये उचित नहीं है। अगर सरकार के पास उत्तर नहीं है तो इसके लिए कल के लिए रखा जाए।
सैनिक का और बोल रहे हैं कि वो दवाई खा के मरा है, एक सैनिक का अपमान कर रहे हैं मंत्री जी, सेना के जवान का अपमान कर रहे हैं, और बोल रहे हैं कि वो दवाई खा के मरा है।
सेना का जवान खत्म हो गया, हंसी मजाक बना
ये सेना के सैनिक का अपमान कर रहे हैं,
पूरे देश के सैनिकों का अपमान
सेना के सैनिक का अपमान दवाई खा के मरा है।
किसी का अगर जहर पी के मरा है तो सेना कोई भी पीएगा तो तो हम लोग थोड़ी पिलाए दारू फालतू बस मत करना।
जहर नहीं मरा है, आपके जहरीली शराब जिसको आप सेना के सैनिक का अपमान कर रहे हैं, आप सेना के सैनिक का अपमान कर रहे हैं।
माननीय अध्यक्ष महोदय, कल के लिए रख लिया जाए अगर सरकार के पास कोई जवाब नहीं है, पूरी जानकारी मंगा ले।
रोज बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ रहे हैं।
घोर आपत्तिजनक बात।
शराब को वो जहरीली शराब नहीं मानकर दवाई कहें या
वो दारू दुकान से नहीं लेकर
नहीं नहीं, दवाई अलग है।
और नहीं, माननीय अध्यक्ष जी, ये बहुत गलत परंपरा शुरू होगी, पूरे देश में हो जाएगी।
जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, दुकान से दारू नहीं पिया है ना, सरकारी दारू दुकान से पिया है, वो जहर पी के मरा है, दुकान से दारू नहीं लगा हो।
आप पूरे छत्तीसगढ़ को, पूरा छत्तीसगढ़ की बदनामी होगी कि अगर जहरीली शराब कोई बनाएगा तो उसको दवाई बता देंगे। ये क्या हो रहा है? ये तो मजाक हो रहा है।
ये दवा पीने से सेना हो चाहे आम आदमी तो वो तो मर जाएगा।
वो ये बताने को तैयार नहीं है कौन सा जहर था, ये बताने को तैयार नहीं, मैं डॉक्टर नहीं हूं ये बताने को तैयार नहीं है। ये छत्तीसगढ़ को शर्मसार करने वाली घटना है। जब शराब की दुकानें सरकार चलाती है तो पूरी सरकार के ऊपर में अपराध दर्ज होना चाहिए, पूरी सरकार के ऊपर में अपराध दर्ज होना चाहिए।
मध्य प्रदेश में तुम्हारा गुजरात में लाखों लोग मर रहे हैं, एक भी घटना नहीं हुआ है। ये तीन का साथ बनाने के बंद करो।
माननीय माननीय अध्यक्ष महोदय,
नहीं माननीय अध्यक्ष जी,
आगे चलो ना, आगे चलो।
नहीं माननीय अध्यक्ष जी, घोर आपत्तिजनक है।
आपको ये आपत्तिजनक है, ये आपत्तिजनक है जहरीली शराब को जहर बताना, अपनी गलतियों को छुपाना और उसके बाद मेडिकल रिपोर्ट में कौन सा जहर आया ये भी नहीं बताना और ये कहना कि मैं डॉक्टर नहीं हूं, तो ये स, इस सदन का मजाक है।
अरे तो आगे पढ़ो ना।
ऐसा मजाक कम से कम सदन में आपके नेतृत्व में नहीं होना चाहिए।
माननीय माननीय अध्यक्ष महोदय, माननीय मंत्री जी बैठिए आप।
दवा पिया है वो मर गया, हमारा दारू दुकान से दारू पिया ही नहीं हो।
अध्यक्ष महोदय, बार बार मंत्री जी बोल रहे हैं कि डॉक्टर ने पी एम किया है।
माननीय अध्यक्ष महोदय, माननीय अध्यक्ष महोदय, माननीय अध्यक्ष महोदय, मेरा मेरा सीधा प्रश्न है, मेरा सीधा प्रश्न है, पॉइंटेड प्रश्न है कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई है क्या?
अगर डॉक्टर ने पी एम किया, डॉक्टर ने जहर पाया तो जहर ही तो लिखेगा ना।
आई है तो कब आई है और उस पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में क्या लिखा है? और अगर चार चार लोगों की मौत जहरीली शराब से हुआ है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है और जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ में इस सरकार ने अब तक क्या क्या कार्रवाई की है? मैं सीधा प्रश्न कर रहा हूं।
अध्यक्ष जी, कोई जिम्मेदार नहीं है, ना दारू दुकान से लेके पिया है, ना दारू पी के मरा है, वो दवाई पी के मरा है।
चलिए,
वो कौन जिम्मेदार होगा? वो खुद जिम्मेदार होगा जो पिया है।
सीधा से बात है।
इसमें कोई रोल नहीं है हमारे पार्टी का, मतलब दुकान से, आपका विभाग से।
माननीय माननीय अध्यक्ष जी, माननीय अध्यक्ष जी, अगर सदन इसी तरीके से चलेगा, चार चार लोगों की मौत हुई, चार चार लोगों की मौत हुई और कोई उत्तर सरकार से नहीं आया। मैं आपसे मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं, मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं माननीय अध्यक्ष जी, माननीय अध्यक्ष जी, क्या नहीं सदन की जांच कमेटी से इसकी जांच कराएंगे क्या?
ये चार चार लोगों का मरना सामूहिक आत्महत्या है।
अरे यार
आप सरकार को निर्देशित करें।
जी
माननीय अध्यक्ष महोदय, चार लोगों की
चार लोग जहर पी के मरे अलग अलग,
अध्यक्ष जी, इसका जरूरत नहीं है कोई
चार लोगों की मृत्यु हो गई,
चार लोग अलग अलग जगह जहर पी के मरे,
ना दुकान से दारू पी के नहीं मरा तो काय का
नहीं, चार लोगों की मृत्यु हो गई और दोषी कोई नहीं है।
आप चेक करें, एक को मान भी लेते, एक को मान भी लेते, चार लोग ऐसे मरे।
चार लोगों की मृत्यु हुई और कोई भी दोषी नहीं है, ये कैसे संभव हो सकता है?
चलिए, बैठिए बैठिए बैठिए,
ये कैसे संभव हो सकता है?
नहीं माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं, मैंने आग्रह किया आपसे कि सदन की जांच कमेटी से इस गंभीर विषय के जांच कराने की आप घोषणा करा दी।
आप बैठ तो जाइए, मैं बैठ तो जाइए। सदन देखिए गंभीर विषय है, मैं भी समझता हूं।
और इसका पूर्ण उत्तर नहीं आया ये भी समझता हूँ। मैं माननीय मंत्री जी से कहूँगा कि इसका पूरा जवाब मंगा के कल सदन में रख दें, ठीक है। प्रश्न क्रमांक सात, प्रश्न क्रमांक सात, प्रश्न क्रमांक।